सर्दियों के बिल्कुल भी टेंशन मत करना क्योंकि मेरा काम है आपके रजाई गद्दे भढ़ना हाँ मैं हूँ रुई पीनने वाला मैं सुबा छे बजे अपना ये ठिया खोल लेता हूँ फिर ये रजाई गद्दे बाहर रख देता हूँ रजाई गद्दे है तक्यों मैं बढ़ने के लिए मेरे पास यहां में इनली तीन तरह की रुई है देशी रुई 170 रुपे किलो चाइनीज रुई 120 और रिलाइंस वाली फाइबर 160 और एक रजाई में तीन किलो रुई लगती है गद्दे में दो और तक्ये में आधी से डेढ़ कुछ कस्टमर यहाई से नई रुई खरीते हैं और फिर उसे यहाई पिनवाते हैं और कुछ अपनी पुरानी ही रुई पीनने के लिए दे जाते हैं पिनाई हम इस मशीन के थुरू करते हैं पहले मशीन साफ करी और फिर इंजन में डीजल चेक करा फिर जल्दी से हत्ती गुमा कर यह इंजन स्टार्ट करा जिससे मशीन चालू हो गई उसके बाद में इधर से साबत रुई डालता रहा और इसकी पिछली साइड से ऐसे पिनी हुई रुई निकलती रही फिर इसे रजाई के कवर के उपर रखके डंडी से एकुल करा और जाडू से नीचे को दबा दिया उसके बाद हमने कुछ इस तरीके से रुई अंदर ली तरफ कर दी और उपर से भी थोड़ी डंडी बजाई फिर इसमें बड़ी सुई से तागे डाल के इसे फाइनल कर दी इसी तरह शाम तक मैं काफी सारे रजाईगत्ते तयार कर देता हूँ इसी तरह आगली वीडियो में मिलूँगा नए रूप और नए तजर्वे के साथ